Hello everyone, welcome to my new video. और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप सबको तो पता ही होगा कि गवर्नमेंट ने मैंडेटरी कर दिया है कि पैन को आधार कार्ड से लिंक करना ही पड़ेगा और उसका लास्ट डेट जो था उसे एक्सटेंड भी कर दिया गया है। तो आप आ, का जिनका भी पैन कार्ड का आधार कार्ड से लिंक नहीं हुआ है वो, वो पहले जाकर उसे ये कर ले। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपका पैन कार्ड जो है वो आधार कार्ड से लिंक है या नहीं, वो आप किस तरह से देख सकते हैं। मैं आपको वेबसाइट पर जाकर प्रैक्टिकली उसे दिखाने वाला हूँ। और मैं बता दूं कि अगर आपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं किया तो आप कोई भी काम नहीं कर सकते। तो प्लीज़ आप जल्दी से जाकर इसे लिंक कर ले। और लिंक करने के लिए आपको हज़ार रुपया का चार्जेस देना पड़ेगा। और मैं बता दूं कि ये ऑलरेडी 51 करोड़ लोगों ने इसे लिंक कर चुका है, तो प्लीज़ आप जाकर इसे लिंक कर लीजिए। और अगर आपका लिंक नहीं है अभी तक तो मैं ये भी बता दूंगा कि किस तरह से आप पैन और आधार को लिंक कर सकते हैं।
हे हेलो दोस्तों, आपका पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक है या नहीं, इसे देखने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है इनकम टैक्स। इनकम टैक्स लिखने के बाद आपको सबसे पहले वाला जो इनकम टैक्स का लिंक दिख रहा है इसे क्लिक करना है। और इसे क्लिक करने के बाद आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि आपका जो आधार कार्ड के साथ पैन कार्ड का जो लिंक डेट था, लिंक करने के जो डेट था उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। आप आपको आपका जो आधार कार्ड है वो लिंक है या नहीं इसे देखने के लिए आपको नीचे की तरफ आना होगा। और उसके बाद ये देखिए लिंक आधार Status, यहाँ जो लिंक आधार Status है यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद थोड़ा वक्त लगेगा और जब आप का ये पेज ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं आप कि यहाँ पर लिखा हुआ है पैन। जहाँ पर पैन लिखा हुआ है आपको यहाँ पर पैन नंबर इनपुट करना है। और जहाँ पर आपका आधार नंबर लिखा हुआ है यहाँ पर आपका आधार नंबर इनपुट करना है। तो हम कर लेते हैं।
जब भी आप जब आप व्यू लिंक आधार स्टेटस पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि यहाँ पर लिखा हुआ है your PAN is already link to given Aadhaar. तो मेरा जो पैन कार्ड है वो ऑलरेडी आधार कार्ड के साथ लिंक हुआ हो चुका है, पहले से ही ये है, तो इसीलिए यहाँ पर ये दिखा रहा है। अगर आपका आधार कार्ड के साथ पैन कार्ड का मतलब कि पैन कार्ड का और आधार कार्ड का जो लिंक वो नहीं हुआ है तो यहाँ पर ये नहीं दिखाएगा। और अगर आपको नहीं ऐसा नहीं आते हैं ये लिंक आधार नाम के, ये जो लिंक आधार नाम का जो लिंक है यहाँ पर आपको टच करना पड़ेगा और उसके बाद आपको आपके पैन कार्ड का कार्ड के साथ आधार कार्ड का लिंक करना पड़ेगा। इसके लिए जो प्रोसेस है, आपका पैन नंबर देना पड़ेगा, आधार नंबर उसके पास, उसके बाद आपको वैलिडेट पर क्लिक करना पड़ेगा और उसके बाद स्टेप बाय स्टेप आपको इस फॉर्म को या फिर इस प्रोसेस को कंप्लीट करना पड़ेगा।
तो, तो आज के लिए इतना ही था। आपको समझ आ गया होगा कि किस तरह से आप चेक करें कि आपका Pan aadhar cardlink है या नहीं। अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और एक बात, ये चैनल मेरा नया है तो इसीलिए आप सबका सपोर्ट चाहिए इस चैनल को ग्रोथ करने के लिए। सो प्लीज़ सपोर्ट करिए और कमेंट करिए कि आपको वीडियो कैसा लगा और आप बता सकते हैं कि अगला टॉपिक आपको किस, आ, अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए ताकि मैं उस टॉपिक पर वीडियो बना सकूं।